मेरे चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब कीजिए और बेर आइकेन को दबाएए तो आज का ब्लोग स्टार्ट करते हैं वेलकम बेग तू माई चैनल कि अब लोग और यह देखिए यह कल साम को ही जूला बनवाया था बगवान जी का तो यह जूला बन गया था साम को और यह सुबह से सहीं यूग पेंट कर रहा है आप लोग को पते हैं सहीं को पेंट करने का बहुत सौक है इसलिए उसने वाइट पेंट कर दिया है जूले को और फिर बाद में हमें यह सुबह सुबह हम लोग जूले को पेंट करेंगे और इसके बाद साम को हमें इसको डेकुरेट भी करना है जूले को तो सुबे से करके और रख देंगे तो इसका जो पेंट है जो वो सूख जाएगा और यह ओयल पेंट है तो थोड़ा सा टाइम लगता है सूखने में लेकिन करना तो है फिर बगएर उसके वह अच्छा भी नहीं लगेगा और यह देखिए सा तो आपको की साम साम तक मेरी सफाई नहीं हो पाई थी और फिस के बाद मेरी तब्यत खराब हो गई थी तो फिर पूझा वगएरा मैंने की ही नहीं बच्चों ही नहीं की यह देखिए तो यह कैबनेट से जो टेवी की कैबनेट है उस टूपर वे रखे हुए थे सामान जो पूरा घर दो चुकी हूं मैं पूरी अच्छे से इसके बाद में मुझे ऐसा लगता है कि अभी भी डेस्ट है और यह ऐसे नहीं जाएगी यह जाते जाते ही जाएगी और यह हमेजा धूल मिटी तो खेर आती ही रहती है हाद रेस्टिंग तो हमें करनी ही पड़ती है तो यह देखिए मैं उपर भी कर दूंगी और इसके बाद यह सारा सामान वहीं पर रख दूंगी झाल कर दूंगी और TV को ढख दिया थ हमेने जशे घंदा तो होई जाता है TV ढखने के बाद भी गंदी होगी थी लेकिन फिर मैंने ड़क दिया था और यह मैंने बनाया था उन से फेविकॉल यह से थोड़ासा लूझ हो गया है पहले बहुत ही टाये पह जब बना था और जो जो साउंड इस्टम है वह भी मैंने यहीं पर दखके रख दिये थे साइल में और धकने से वह वह उपर आपको दिख रहे होंगे ब्लैक कपड़े में मैंने रखके रख दिये हैं और यह सब ढ़कने से अब यह सब सामान में पोच के दोबारा से रख रही हूं तो यह गनपत लगाना पड़ता है तब यह साफ रहते हैं और यह देखिये मैं में मंदिर में आवे हूँ तो हॉल की मेरी जो है बैसी डेस्टिंग वगैरा है और अच्छे से करी है मैंने अच्छे नहीं करी है मतलब जीप क्लीनिंग कह सकते हैं आप बहुत अच्छे से करी है और यह देखिए तो मैं निर्मा लगा के सब के पानी से मंदिर को साफ कर रही हूं क्योंकि इसमें भी बहुत जादा महीन बारीक डस्ट है जो बिलकुल तो यह दिख रहा था तो फिर मैंने उसको पानी से और निर्मा के सब के इसे धोल यह मैं बोलगा रही हूँ और इस यहान पर अच्छे से पानी डाल रही हूं गयांकि दोडुरी का यह काम है करीमिय करके ने हम यह अन्दर पानी चला जाता है तो थरा मोने कभी डर होता है लेकिन कभी कवार तो दो-चार महीने में याच्छा महीने में एक आगवार दो देना दो देने से कुछ नहीं होता है और मैं दो देती हूं अपसर कोशिस करती हूं कि इसके अंदर पानी ना जा पाए और थोड़ा मोरा चला जाता है तो पहुँच देती हूँ जल्दी से तो इस तरीके से मैंने कर लिया था मंदिर साफ और इसके बाद मैं करूंगी यहां बाहर का पॉर्सन जो है यह भी साफ करना है दोया था और यहीं पे रखी हुई है क्योंकि लोगों को जो बरकर थे काम कर रहे थी निकाली तो इसमें अभी सीडी नेकालने में आप लोगों को पता है कि कितना मैंनत का काम होता है इस वाली सीड़ी को मैंने कितना उसमें अरेंज करके रखा है इसके छोटे गंबले जो हैं इसी में रखे हुए इंडूर प्लाइंट मेरे तो बोसा बटाने पड़ते हैं इसके बाद यह सीड़ी में वहार ला पाती हूं तो यह देखिए अब मैं वाल दो रहे हूं तो यहा आप सफाई में ही लगी रही तो यह देखिए अब जूला कुछ सजाया जा रहा है तो जूला सुक चुका है और अब देखिए जूला सज रहा है इसको डेकूरेट कर रहे हैं हम लोग तो इस तरीके से क्योंकि फोड़ी देर बाद ही हम पूजा होगी तो भगवान इसमें जूलेंगे तो इसलिए लगा रही हूं मैं और यह देखिए मैं अभी इतनी टाइम जब मैं यह साथ साड़े साथ बचे होंगे तब इसमें दुबारा से नहा की आई थी मैं और आने के वाद यह बिट्टू इसका डेकूरेशन कर रही थी तो मैं उसको बता रही थी कि यह हुए नहां थी यह लगा द room दीने और यह एक ठीब मेरे पास पैसे माली तो मैंने भी लगभा दीए ती और यह सुंदा लग रहा था यह देखिए और यह देखिए आपको याद को शुलाने के लिए तैयार हो गया है फ्रूला है पीजन मास्टिंगी, मैं मैं केशन बना हूँ, आपस आपको दिखे रहा होगा, मैं केशन बना हूँ मैं आपको एक कहानी सनाता हूँ, कृष्ने जी की, जब वो पैदा हूए थे उनकी पाद में छुपाने के लिए इतनी बड़ी बार से लेकाल के आया थे, उनको दे गाया थे, इतनी थे उनकी कहानी, बार में उनने तंस को मारा थे, फिर बुड़ द्वारी कर दी से, तो मैं आप से, सभी से कहता हूँ, कि आप से कहता हूँ, लाइक से सब्सक्राइब करें, हमाँ चैनल को देखें, सब्सक्राइब को देखें, बैल राइकन को भी दवाएए, और नोटिप्टिशन आपके होई में आईगे, आपको मचाना देए, किष्न का भी, किष्न के लिए तो बाइ, जैसी किष्ना, और यह देखिए, यह बहुत है, अभी कुछ दिनों से स्कूल बंद है, एक कुछ दिनों से नहीं, एक डेर दो साल होने को है, स्कूल बंद हैं नहीं, तो यह स्कूल में जादा तर करते रहते हैं, फैंसी ड्रेस में कुछ और यह जन्मास्तिमी म करते हैं, तो आज वे घर वो घर पर ही बन गए थे, कहने लगी कि मैं बनूंगा कनहिया, तो मैंने सुचे चलिए आप लोग इसकी भी वे ख्वाइस पूरी कर देती हूं, तो मैंने इसको सजा दिया था वड़िया, तो यह कनहिया बनके और पोज दे रहे हैं, वीडियो ब थोड़ा सा आप लोगों को दिखाने की कोशिस की थी, तो यह प्रसाद है, जो बनता है हमारे यहां, अठ्वाई पंजीरी पंजीरी जो होती है, वह बनती है, हाई अबरीवाइन कैसे हैं, आप साब आई होग क्या आप साब अच्छे होंगे, खुश होंगे, और आज जनम आज क्या हुआ था कि मैं पहले से भी आप लोगों को बता रही थी कि मेरे घर पर कुछ काम हो रहा था तो वो काम कल रात को 9-10 वजे फिनिस हुआ था, तो फिर इसके बाद हम करनी थी सफाई क्योंकि यह जो काम होते हैं लकड़ी वाले तो इसकी धूल रस्ट जो होती है, भी दिवार पूरे घर भर यह जाता है और मुझे यह सब तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है कि त्यूर्फार को यह उसके एक दो दिन पहले बात को त्यृफार की तरीके मनाना चाहिए यह मुझे मेरा अज़िक भी था मानना है मुझे यह बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है कि एक दिन दो दिन पहले से हम लोग मतलब रात में भी लगे हैं साफ़ाई करने के लिए और सबसाफ़ाई और यह साफ़ाई मतलब करते करते हो प्रसाम को पूज़गी तैयारी करने होती है तो इस तरीके से कोई भी करने हैं कि हम लोग मतलब इतना ज्यादा इतना ज्यादा मतलब काम फैल लिया घर मैं कि मैं पूज़ा की कुछ में आपको उसमें दिखाए वीडियो में कि इस नहीं देखिए वामा कि क्या हालत हो इस हालत नहीं हो गई से इतना ज्याधा काम हो जाता है कि हालत खराब हो जाती है काम करते करते पिर किसी सीज का वो में रहेता है और ये सहीं और इतना साथ इतना लगा दिया और काव जो होता है उसको जैसे कि हमारा इसे फेस्टीवल था तो इसे शाप से हमें पहले से ही कर लेना चाहिए था या फिर उनसे कहते लिए जल्दी करो तो रात में भी करेंगे आप वो काफी रात तक करते रहे पर उसके बाद पूरा घर फेला पड़ा तो फिर सफाई करी और सफाई करने फिर भी नहीं वह पाया था मुझे पता था अगर हो या तो पूरी रात करेंगे तभी तो फिर हमने सुचा कि चलिए सुबह से तो बहुत ज्यादा थकावाट हो गई ची और आपको शकल देखके भी लगत रहा होगा कि मैंने ठीक नहीं है और उतना ही क्याफिसिटी की अनुसार ही काम कर पाता है इंसान यह जतना वह कि नहीं है और उससे ज्यादा हम लोग करेंगे तो फिर तो खराब होती है कोई हालत ह कोई यद2 आउदेकी और मेरे यहां हमेसा से ही होता है कि कोई होता है कि यहां इसी तैड़ THIS होता है और यहां मतलब होता है आधत मैं सब को इस तरिक का कि मुझे यह सब अच्छा लगता है कि कि फेस्टिवल के पहले पहले हम अपना काम पूरा फिरिस कर लें और फिर इसके बाद अपना इंज्वाइब करें अब ऐसे में तो इस तरीके से देखने मनाने की आदत होती है वही चलता करेंगे आप यहां हो यहां होगा तो आपको मेरी सब्सक्राइब हो एक है तो आज है नहीं थोड़ा मोड़ा है तो और अभी बच चुके हैं साड़े 9-10 बच चुके हैं और अभी बटन के चिन पूरा काम फेला हुआ है तो अभी वह फिनिस करूंगी और इसके बाद मुझे तरियत भी टिक नहीं है तो मैं वीडियो का कर रही हूं एंड तो मिलेंगे कल के व्लॉग में और कल तक के लिए बावाव फ्रेंट्स